बच्चो, उत्पादन के लिए जितनी जरूरत कच्चे मालकी होती है, उतनी ही जरूरत उत्पादन के अन्य साधनों की भी होती है, जैसे श्रम, भूमी, पूंजी या साहस. अगर हम भूमी की बात करें, तो देखते हैं रायपूर शहर में भूमी का वित्रण किस प्रकार किया गया है? बच्चों, आज से लगभग 15 से 20 वर्ष पूर्व रायपूर के बाहरी छेत्रों में ज्यादा तर क्रिशी भूमी हुआ करती थी, लेकिन धीरे-धीरे क्रिशी भूमी का यह छेत्रफल कम होता गया और खेती की जमीन की जगा, बड़े-बड़े वेबसाइक परिसर, मॉल, शॉपिंग कॉम्पलेक्स, बड़े-बड़े स्कूल, कॉलेज और रिहाशी कॉलोनिया बन गई क्या आपने कभी सोचा है? ऐसा क्यों हुआ होगा? राइपूर शहर में उद्योगों के विकास के साथ-साथ यहां रोजगार की संभावनाय भी बढ़ी और रोजगार की तलाश में ना केवल रायपूर के बाहर यानि की 36 गड़ राज़ के बलके 36 गड़ के बाहर के लोग भी रोजगार की तलाश में यहां आने लगे जिससे शहर में जनसंख्या का दबाव काफी बढ़ गया, रिहाशी भूमी की कमी होने लगे और धीरे-धीरे खेती की जमीन का प्रियोग भी रिहाशी कालोनियों की रूप में किया जाने लगा शहर के बाहरी छेत्रों में बहुत सारे सयंत्रों के स्थापना की गई है इसी तरह रायपूर शहर की भूमी का एक बड़ा हिस्सा सारवजनिक कारयलों के लिए भी उप्योग किया गया है नया रायपूर में भूमी का एक बड़ा हिस्सा सरकारी कारयलों के स्थापना के लिए प्रियोग किया गया है रायपुर शहर की भूमी का एक बड़ा भाग अस्पतालों के निर्मान के लिए भी प्रयोग किया गया है पुराना रायपुर में एम्स का निर्मान किया गया है उसी तरह नय रायपुर में सत्तसाई संजिवनी अस्पताल का निर्मान किया गया है जहां छोटे बच्चों के हिर्दय रोग से सम्बंदित बिमारियों का निश्वल्क इलाज होता है शहर की भेड़भाण को नियंत्रित करने के लिए जैस्तम चौक के पास नए पार्किंग इस्थल का भी निर्माण किया गया है रैपूर शहर के लोगों के मनुरंजन को ध्यान में रखते हुए कई सिनेमा घरों और पार्क का निर्माण भी किया गया है शहर की भूमी का एक बड़ा हिस्सा शहिद वी नरायन सिंग अंतराश्टी स्टेडियम के लिए भी उप्योग किया गया है बच्चो किसे भी उत्पादन में श्रम का महतुपूर योगदान होता है बात अगर हम रैपूर शहर के करें तो हम देखते हैं कि यहां लगातार स्कूल भवन, अस्पताल या सरकारी कारयों का निर्माण होता रहता है इन निर्माणे कारयों में सहयोग देने के लिए गाउं से कई लोग रैपूर आते हैं वैसे तो गाउं के लोगों का मुख्य काम खेती करना होता है लेकिन क्योंकि साल भर खेती नहीं कि जा सकती इसलिए जब खेती नहीं होती है तो वे निर्माणी कारे में सहयोग देने के लिए शहर के ओर आते हैं इसके अलावा कुछ अनिश्रमिक भी होते हैं जो बढ़ई के रूप में कारे करते हैं या प्लंबर के रूप में काम करते हैं, कई श्रमिक बिजली मिस्त्री के रूप में भी काम करते हैं। इनमें से वे श्रमिक जो इन कारियों में दक्ष होते हैं, कुशल श्रमिक होते हैं और कुछ ऐसे श्रमिक होते हैं जो कुशल श्रमिक के सहयोगी के रूप में काम करते हैं। कुछल श्रमिकों की मजदूरी आ कुछल श्रमिकों की अपेक्षा कुछ जादा होती है कुछ मजदूर ऐसे होते हैं जो दिहाडी मजदूरी की आधार पर काम करते हैं ऐसे मजदूर रोज अपने घरों से निकल कर एक स्थान पर एकत्र होते हैं इन स्थानों को चावडी कहते हैं रायपूर के तेली बांधा छेत्र में कुछ ऐसा हिद्रिश्य देखने को मिलता है बात अगर हम श्रमिकों के आर्थिक स्थिति की करें तो हम देखते हैं कि जो दिहाडी मजदूर होते हैं उनकी मजदूरी उनको काम मिलने पर निर्भर करत होती है और जो मासिक मजदूरी के आधार पर काम करते हैं उनकी मजदूरी निश्चित तो होती है लेकिन उनकी नौकरी इस्थाई नहीं रहती है